तो नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक कांदेले, कांदेलेहोम डिज़ाइंस पे फिर से एक बार आपका स्वागत करता हूं दोस्तों। तो आज हम लाए हैं दोस्तों three B H K duplex house plan, जो कि प्लॉट साइज था दोस्तों अट्ठाईस बाई तिरासी में हमने बनाया था। ठीक है दोस्तों, हमारे कस्टमर थे विशाल सर, इनके लिए हमने डिज़ाइन किया था। तो चलिए तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। लेकिन अगर आप इस चैनल पर नए हो, आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर ले, ताकि अगर आप घर बना रहे हो दोस्तों या फिर घर बनाने की प्लानिंग कर रहे हो तो ये चैनल आपके लिए ही है दोस्तों, क्योंकि हम इस पर नए नए प्लान्स लाते रहते हैं, डिज़ाइंस लाते रहते हैं, जो आप अंडरस्टैंड कर सकते हो दोस्तों, आपकी इन्फॉर्मेशन बढ़ेगी दोस्तों। इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। ठीक है दोस्तों, लाइक और कमेंट करना ना भूले अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो। ठीक है दोस्तों, और अगर आपको भी आपके घर का नक्शा बनवाना हो, थ्री डी डिज़ाइन बनवाना हो vastushastra के अनुसार, या फिर अगर आपको बाहर लुक मतलब इंटीरियर डिज़ाइन चाहिए, अंदर का लुक चाहिए या फिर बाहर का लुक चाहिए दोस्तों, एक्सटीरियर एलिवेशन चाहिए थ्री डी में, तो हम आपको बना कर देंगे। एस्टिमेट आरसीसी चाहिए या फिर आपको चाहिए दोस्तों walkthrough video, जो आपका इंटीरियर डिज़ाइन बनेगा या फिर एक्सटीरियर डिज़ाइन बनेगा उसका वीडियो चाहिए दोस्तों आपको, तो मिल जाएगा। लेकिन हम उसके नॉमिनल चार्जेस लेते हैं दोस्तों, फीस लेते हैं, जो कि हम आपको नक्शा या फिर डिज़ाइन प्रोवाइड करते हैं उसका, जो बहुत ही नॉमिनल है दोस्तों, जो आपको पे करना होगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों देर ना करते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हमारे क्लाइंट थे दोस्तों विशाल सर, इनकी रिक्वायरमेंट ये थी दोस्तों कि इनका प्लॉट था अट्ठाईस बाई तिरासी का, नॉर्थ फेसिंग था दोस्तों, उत्तर, उत्तर का ये फ्रंट था दोस्तों इस प्लॉट का, और तीनों साइड से पैक था। ठीक है दोस्तों, तीनों साइड से क्लोज था ये, और सिर्फ फ्रंट से इसको वेंटिलेशन मिल रहा था। तो जैसे कि आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर हमने ऐसा प्लान डिज़ाइन किया था। ये देखिए, जैसे हम एंट्री करते हैं तो यहाँ पे हमने एक मेन गेट दिया है दोस्तों दस फीट का, और सॉरी दोस्तों ये जो हमने मेन गेट दिया है दोस्तों ये नौ फीट का है। ठीक है दोस्तों, जैसे हम अंदर एंट्री करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आठ फीट दस इंच बाय पंद्रह फीट दो इंच की हमने एक कार पार्किंग यहाँ पे प्रोवाइड की है। ठीक है दोस्तों, और इसके फ्रंट में हमने एक छोटा सा गार्डन प्रोवाइड किया है जो, जो कि है दोस्तों आठ फीट छः इंच इसकी लेंथ। ठीक है, आठ फीट छः इंच अगर हम छोड़ते हैं यहाँ से प्लॉट में तो अंदर हमने कंस्ट्रक्शन स्टार्ट किया है दोस्तों। तो जैसे हम एंटर करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ये देखिए यहाँ पे हमने तीन फीट छः इंच का एक तीन फीट छः इंच बाय चार फीट का हमने यहाँ पे एक बरामदा दिया है, जो कि हम जैसे अंदर जाते हैं दोस्तों तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने एक लिविंग रूम प्रोवाइड किया है दोस्तों, जिसका साइज़ है ग्यारह फीट छः इंच बाय बारह फीट का। और जैसे हम अंदर जाते हैं बैक साइड में तो यहाँ पे हमने एक स्टेयरकेस प्रोवाइड किया है दोस्तों। तो दोस्तों ये जो हमने प्लान बनाया था ये vastushastra के अनुसार नहीं है, लेकिन अगर आपको vastushastra के अनुसार प्लान बनवाना हो तो हम आपकी रिक्वायरमेंट के अनुसार वास्तु के अनुसार भी आपको प्लान बना कर देंगे। ठीक है दोस्तों, ये जो आपको हम प्लान एक्सप्लेन कर रहे हैं आज ये vastushastra के अनुसार नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो ये देखिए जैसे हम यहाँ से यहाँ पे देख सकते हो आप, हमने सी शेप में यहाँ पे एक स्टेयरकेस प्रोवाइड किया है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये देखिए सी शेप में हमने यहाँ पे एक स्टेयरकेस प्रोवाइड किया है। तो जैसे ही आप यहाँ पे अंदर जाते हो दोस्तों, यहाँ पे एक दो लैंडर दिखते हैं आपको, तीन फीट बाय तीन, तीन फीट बाय तीन फीट के दो लैंडर हमने यहाँ पे प्रोवाइड किए। ठीक है दोस्तों, तो जैसे हम स्टेयरकेस पैसेज से हम पीछे जाते हैं दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हो चार फीट चार इंच की हमने एक यूटिलिटी प्रोवाइड की है दोस्तों।
ठीक है दोस्तों, जिसका साइज़ है दोस्तों चार फीट चार इंच बाय बारह फीट का। यहाँ पे अच्छा खासा स्पेस है दोस्तों, यहाँ पे हमने यूटिलिटी जो वॉश area रहता है वो प्रोवाइड किया है, ठीक है दोस्तों। ये देखिए, इसी के हमने बगल में यहाँ पे आप देख सकते हो राइट साइड में हमने चौदह फीट दो इंच बाय बारह फीट का यहाँ पे अच्छा खासा एक बड़ा सा बेडरूम प्रोवाइड किया है, ठीक है दोस्तों। जैसे हम फ्रंट में आते हैं लिविंग रूम से जो यहाँ पे एक सेंटर मिलता है दोस्तों, पैसेज मिलता है हमें यहाँ पे। यहाँ से हमें डब्ल्यू सी मतलब टॉयलेट मिलेगा दोस्तों चार फीट बाय चार फीट का। और यहाँ पे हमने बाथ प्रोवाइड किया है जो कि है चार फीट बाय सात फीट का। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो। यहाँ से हम अंदर एंटर करते हैं तीन फीट आठ इंच पे, यहाँ पे आपको किचन देखने को मिलेगा जो कि फ्रंट में हमने प्रोवाइड किया है दोस्तों, जिसका साइज़ है बारह फीट बाय ग्यारह फीट का, ठीक है दोस्तों। ये अच्छा खासा एक बड़ा सा हमने किचन यहाँ पे प्रोवाइड किया है दोस्तों। और आप देख सकते हो यहाँ पे वेंटिलेशन क्या मिलेगा दोस्तों, तीनों साइड से पैक है, तो हमने यहाँ पे राइट साइड में एक या राइट साइड में एक तीन फीट दो इंच का यहाँ पे वेंटिलेशन के लिए जगह छोड़ी थी दोस्तों। और फ्रंट साइड में यहाँ पे किचन को और लिविंग रूम को आसानी से वेंटिलेशन मिल रहा है, ठीक है दोस्तों। तो आप देख सकते हो हमने यहाँ पे बैक साइड में जो बेडरूम दिख रहा है दोस्तों, यहाँ पे तीन फीट दो इंच यहाँ पे हमने जो छोड़ा था, यहाँ पे इसको वेंटिलेशन मिल रहा है। और जैसे कि बैक साइड में आप देख सकते हो यहाँ पे बेडरूम को यूटिलिटी area में वेंटिलेशन मिल रहा है, जो कि हमने यूटिलिटी area छोड़ा है वहाँ से इसको वेंटिलेशन मिलता है। तो चलिए आपको इसका फर्स्ट फ्लोर दिखाते हैं दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमने इसका फर्स्ट फ्लोर बनाया था, ये आपको जूम करके दिखाते हैं दोस्तों। ये देखिए, जैसे हम स्टेयरकेस से ऊपर आते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे हमें एक पैसेज मिलता है चार फीट का, जो कि आप देख सकते हो दोस्तों। ये जो स्टेयरकेस है, ये देखिए आप ग्राउंड फ्लोर में ये जो स्टेयरकेस हमने प्रोवाइड की थी ना दोस्तों, इसी के जो स्टेयरकेस यहाँ पे ऊपर आ रही है, तो इसके नीचे हम डाइनिंग area डाइनिंग area यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। इस स्पेस को हम डाइनिंग area के तौर पर यूज़ कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये देखिए आप फर्स्ट फ्लोर में आते हैं, तो ये आप पैसेज, ये जो हमने चार फीट का यहाँ पे पैसेज दिया है दोस्तों, आप देख सकते हो ये पैसेज है दोस्तों। यहीं से हम ऊपर का जो फर्स्ट फ्लोर है इसमें हम बेडरूम में जा सकते हैं, जिसका साइज है दोस्तों चौदह फीट दो इंच बाय बारह फीट का। और बैक साइड यहाँ पे विंडोज़ वगैरह के लिए ओपन है दोस्तों, मतलब विंडोज़ हमने यहाँ पे प्रोवाइड किए। और जो कि बैक साइड है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे जो ग्राउंड फ्लोर में हमने वॉश area दिया है यूटिलिटी, वहीं पे ऊपर यहाँ पे स्लैब नहीं आएगा दोस्तों, यहाँ पे ओपन रहने वाला है क्योंकि हमें नीचे वेंटिलेशन चाहिए, ठीक है दोस्तों। इस हिसाब से यहाँ पे ओटीएस आएगा, मतलब ओपन टू स्काई रहेगा, यहाँ पे स्लैब नहीं आएगा, ठीक है दोस्तों। तो देखिए आप, हम जैसे फ्रंट में आते हैं दोस्तों, यहाँ पे हमने पैसेज प्रोवाइड किया है जो कि हमने नीचे भी प्रोवाइड किया था दोस्तों। और आप देख सकते हो यहाँ पे हमने डब्ल्यू सी यहाँ पे दिया है दोस्तों, टॉयलेट दिया है और एक टॉयलेट प्रोवाइड किया है जो कि है चार फीट बाय चार फीट का, और बाथ प्रोवाइड किया है दोस्तों जो है चार फीट बाय सात फीट का। सेम जहाँ पे हमारा किचन था दोस्तों ऊपर, उसके ऊपर हमने यहाँ पे बेडरूम प्रोवाइड किया है जो कि है ग्यारह फीट बाय बारह फीट का, ठीक है दोस्तों। और यहीं से हमने एक पैसेज दिया है दोस्तों चार फीट का, और आप यहाँ पे देख सकते हो ओपन टू टॉप स्लैब यहाँ पे लिखा है, मतलब यहाँ पे ओपन रहेगा दोस्तों, यहाँ पे स्लैब नहीं आने वाला, क्योंकि ये अंदर जैसे आप लिविंग रूम में बैठते हो तो आप डायरेक्टली ऊपर का व्यू देख सकते हो, जो कि हमारा ऊपर का फर्स्ट फ्लोर रहेगा, उसका आप अंदर से ही व्यू देख सकते हो कि ऊपर का जो फर्स्ट फ्लोर में है आपको यहाँ पे डायरेक्टली ओपन रहेगा, ठीक है दोस्तों, स्लैब नहीं रहने वाला, तो आप ऊपर का व्यू यहाँ से आराम से देख सकते हो।
ठीक है दोस्तों, तो ये Duplex प्लान था दोस्तों। जैसे ही आप फ्रंट में आते हो आप देख सकते हो यहाँ पे 12 फीट 4 इंच बाय 9 फीट का हमने एक सेट आउट दिया है। अगर आप सिंपल लैंग्वेज में कहो तो एक बड़ी सी गैलरी या फिर बड़ी सी बालकनी हमने यहाँ पे प्रोवाइड की है। ठीक है दोस्तों, बैठने के लिए ये बहुत ही एकदम अच्छा खासा इसका थ्री डी एलिवेशन बनेगा दोस्तों। जब भी हमें इसका three D interior cut section या फिर एक्सटीरियर एलिवेशन बनाएंगे तो आपको ज़रूर इस वीडियो का लिंक हम आपको इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे और ऊपर आई बटन में भी दे देंगे। ये वो वीडियो भी आप ज़रूर देखना। और दोस्तों इस चैनल पर आप नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको नक्शा बनवाना हो तो ऊपर आपकी स्क्रीन पर दो नंबर दिख रहे होंगे दोस्तों, उस पर आप हमसे कांटेक्ट कीजिए, आपको हम आपके रिक्वायरमेंट के अनुसार नक्शा और थ्री डी डिजाइन प्रोवाइड कर देंगे। तो ऐसे ही बेहतरीन वीडियो के साथ मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद, जय महाराष्ट्र, नमस्कार दोस्तों।